नमस्कार, हमारे YouTube channel में आप सब लोगों का स्वागत है। तो कैसे हैं आप? I hope आप ठीक होंगे। अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और साथ ही में बेल आइकन को ज़रूर दबाएँ ताकि आपको आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। तो आज हम बात करेंगे पिंक बर्ड के ऊपर। पिंक बर्ड जो कि हमारे ऑर्चर्ड में आ चुका है और जो हमारा एलिवेशन है 5800 फीट है। तो यहाँ पे अभी कुछ एक जगह पे हमारे पिंक बर्ड आ चुका है। तो इस साल बहुत ही अच्छा पिंक बर्ड और फ्रेश कलियाँ जो है निकल रही। प्यारे बागवान साथियों, जैसे ही बगीचे में पिंक बर्ड्स की स्टेज आ जाती है तो सभी के बगीचे में स्प्रे करना अनिवार्य हो जाता है, क्योंकि पिंक बर्ड के आते ही बगीचे में थ्रिप्स आदि रोगों का खतरा बना रहता है। जो थ्रिप्स होते हैं वो हमारे फूलों को या जो पिंक बर्ड होते हैं, जो कलियाँ होती है, उनको चूस लेते हैं या फिर उन्हें काट लेते हैं। जैसा कि आपने कई जगह देखा होता है कि जो हमारा पिंक बर्ड होता है कई जगह से उनको काट दिया जाता है। तो उस थ्रिप्स से बचने के लिए हमें अब अपने बगीचे में इंसेक्टिसाइड की स्प्रे करनी चाहिए, परंतु ध्यान रहे कि इस स्टेज में हमें उस तरह के इंसेक्ट इंसेक्टिसाइड का स्प्रे नहीं करना चाहिए जो कि हमारे मधुमक्खियों के लिए जानलेवा हो जाता है, क्योंकि जैसे ही हमारे बगीचे में पिंक बर्ड या फुल ब्लूम की स्थिति आती है तो विभिन्न तरह की मधुमक्खियाँ और फ्रेंडली इंसेक्ट हमारे बगीचे में आना शुरू हो जाते हैं जो हमारे पॉलिनेशन में हेल्प करते हैं। तो अपने बगीचे में हमें इंसेक्ट इंसेक्टिसाइड का उपयोग बहुत ही कम करना चाहिए, परंतु फिर भी इन थ्रिप्स से बचने के लिए हमें इंसेक्टिसाइड का प्रयोग करना पड़ता है। तो अगर आपके बगीचे में थ्रिप्स का अटैक हो जाता है तो आप अलांटो की 100 एम एल मात्रा के साथ 200 लीटर पानी में मिला के स्प्रे कर सकते हैं। इससे आपके बगीचे में थ्रिप्स नहीं आएगा और इससे मधुमक्खियों को भी कोई नुकसान नहीं होगा। तो आइए बागवान साथियों, तो अब हम बात करते हैं फंगिसाइड्स की ओर कि किस तरह के फंगिसाइड्स का उपयोग हम पिंक बर्ड पे कर सकते हैं। आमतौर पे बागवान साथियों, आपने नोटिस किया होगा कि हार्वेस्टिंग के टाइम जब आप कोई फल तोड़ते हो तो आप पाते हैं कि वो फल अंदर से सड़ा हुआ होता है। तो वो किस कारण होता है? तो अगर आप उस प्रॉब्लम को ख़त्म करना चाहते हैं या फिर उस रोग को ख़त्म करना चाहते हैं, इसके लिए आपको इसका ट्रीटमेंट पिंक बर्ड पे ही करना पड़ेगा, क्योंकि उस core rot नामक बीमारी से हमें अगर अपने फल को बचाना है तो इसके लिए हमें पिंक बर्ड पे फंगाइसाइड की स्प्रे करनी पड़ेगी। तो इसके लिए आप मैनकोजेब की 600 ग्राम मात्रा के साथ 200 लीटर पानी में आप इसकी स्प्रे कर सकते हैं, या फिर प्रोपिनेब की 600 ग्राम मात्रा के साथ 200 लीटर पानी में मिला के इसकी स्प्रे कर सकते हैं, या फिर डिफेनोकोनाजोल की 30 एम एल मात्रा के साथ आप इसे 200 लीटर पानी में मिला के इसकी स्प्रे कर सकते हैं। तो इससे आपके बगीचे में आने वाले टाइम में पाउडरी मिल्ड्यू, स्कैब जैसे आदि रोगों से सुरक्षा तो मिलेगी ही, साथ में जो फलों के अंदर से जो सड़ने की जो हमारे बगीचे में समस्या आती है वो भी ठीक हो जाएगी। तो प्यारे बागवान साथियों, आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही में वीडियो को शेयर करिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय जवान जय किसान।